साथियों, बहुत सी बाते हैं, जो इतिहात मैं दबोच करके रख दी गई हैं, दबा दी गई हैं, सत्यात तक पहुंचे नहीं, इसके लिए बहुत खेल खेले गए हैं, पांच पांच छेशे दसक से यह हुआ है, आपको देखा होगा, अभी दो-तीन दिन पहले मैंने संसद म पार्लामेंट में गोवा क्या जिक्र किया था, कैसे कॉंग्रेस ने गोवा मुक्ति संग्राम को तबाह करने का काम किया था, मैंने इसके बारे में पूरे देश को सच्चाईयां बताई थी, बहुत से लोग इस बारे में जानते ही नहीं है, कि गोवा भारत की आजादी के भी डेड़ दसक बाद आजाद हुआ था, पंद्रा साल जादा गुलाम रहने के लिए मजबूर किया गया था, भारत के पाद फोस थी, सेना थी, हमारी मजबूर नेवी थी, कुछ गंटे में जो काम हो सकता था, वो कॉंग्रेस ने पंद्रा साल तक नहीं किया, गुवा के लोग अपनी मुक्ती के लिए संगर्स करते रहें, सत्याग रही गोलिया खाते रहें, अत्याचार सहते रहें, लेकिन कॉंग्रेस की सरकार ने उनकी मदद नहीं की, देश के पहले प्रधान मंत्री पंडित नहरुजी ने लाल किले से कह दिया था, और आज आप उनका भासन यूटूब पर जाकर के सुन सकते हैं, लाल किले से कह दिया था, कि गुवा की मुक्ती के लिए, संगर्स कर रहें सत्यागरों की मदद के लिए, वो फोज नहीं बेजेंगे, मतलब तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मरना आए तो मरो, जीना आए तो जीनो, ये तरीका, गुवा को लेकर कॉंग्रेस की यही सोच पहले भी थी, और आज भी है, यही कॉंग्रेस आज आप से वोट मांग रही है, कॉंग्रेस हमेशा राज्य को अस्थीरता के रास्ते पर दकेलती आई है, कॉंग्रेस का जम्मन चाहा, यहां किस सरकारों को अस्थीत कर दिया, इसलिए आज एक तरफ विकास वादी भाजपा है, तो दूसरी तरफ अस्थीरता वादी कॉंग्रेस है, आज एक तरफ प्रमोज सावन जैसे युवावर इमानदार नेता है, और जो खुद को मुख्य मंत्री नहीं कहते, वो हमेशा कहते हैं, मैं तो मुख्य मित्र हूँ, अपने आपको मुख्य मंत्री नहीं, मुख्य मित्र के रुप में ही वो पहचान कराते हैं, और उस प्रकार का जीवन भी जीते हैं, दूसरी और वो चहरे हैं जिनका प्रस्टाचार का पुराना ट्रेक रेकॉर्ड गोवा का बच्चा बच्चा जानता है इसलिए गोवा की चोईस बिलकुल साफ है गोवा भाजपा के साथ है